नमस्कार सिटीपोस्ट लाइब में आपका स्वागत है मैं हूँ अनुराग बिहार पुलिस के एक अनोखे अंदाज के बारे में आपको पताना जा रहा हूँ दरसल ये पूरा मामला वैसाली का है जिसमें पुलिस धोल नकाड़े के साथ रेप के आरोपी के घर दविज देन पहुंची है तो एक अनुखा अंदाज देखने को मिला है और लोगों को चकित करने वाला भी अंदाज था ये वैसाली पुलिस का अंदाज है अलगी बिहार पुलिस पर तमाम तरह के सवाल उपते रहे हैं करवाई को लेकर कि पुलिस मामलों में करवाई देर सवेर से करत आरोपी के घर पहुंची और इससे हार चिपकाया और पकाइदे गली महलों में एलान किया गया कि जो रेप का आरोपी है वो किस-किस उस पर धारा लगे हुए है तो उसे खोज कर आप पुलिस के हवारे करें इस तरह की बाते कही गई तो हम आपको पूरी ख़वर बताते हैं यह जो बैसाली जिले के महुआ अनमंडल का मामला है जहां नावाली से दुसकर्म के आरोपी के घर दविश देने जी संदाज में पुलिस पहुंची उसको लेकर चर्चाय होने लगी महादली समुदाय की नावाली से दुसकर्म के आरोपी को दवोजने के लिए पुलिस की टीम धोल लगारे के साथ उसके गाव पहुंची पुलिस ने फ़रार आरोटी के घर पर इस्तेहार चिपकाने से पहले बकादा माइक से उसके उपर लगी धाराओं के बारे में क्रामीनों को बताया और आरोटी को जल से जल खुद को पुलिस के हवाले करने की चेताबनी भी बैसानी पुलिस की इस हनोखे अंदाज का वीडियो आप सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है तो आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से ये पुलिस का जो अंदाज दिख रहा है आपको दरसल ये रेप के आरोटी को पुलिस खोजने गई थी और उसके घर पर दवि में महंगा पड़ेगा इस तरह की बाते कही गई तो महुआ थाना इलाके के इस गाउं में जो है धोल नगारों को देख कर गाउं वाले चौक भी गए कि अचानक ये क्या हुआ फिर जब देखा कि यह टीम जो पुलिस की टीम है उसके साथ धोल नगारे वाले पहुंचे है और यह टीम जो है समुदाय की नवालिक लड़की से महदली समुदाय की जो नवालिक लड़की से दुसकर्म के आरोपी अब इस एक कुमार को खुजने पहुंची थी जो लंबे समय से फरार है कोट के आदेश के बावजूद आदेश के बाद पुलिस उसके घर की स्तिहार चिपकाने पहुंची थी लेकिन करवाई से पहले पुलिस ने धोल नगारे बजवा के आरोपी के सम्द्ने गाउवालों को जानकारी दी तो आप वीडियो देख सकते हैं कि किस तरह से जो पुलिस है धोल नगारे बजा के आरोपी को खोज रही है कोट का आदेश है तो अगरे में गाउवालों को जानकारी दी और उनसे अपील की कि इस आरोपी को वो अगर कहीं भी दिखे तो उनके हवाले कर दे तो ये अनोखी कालवाई से जो गाउवाले हैं वो आसर चकित हैं और कहीं न कहीं वो खुस भी है कि पुलिस से जो फरार आरोपी के लिए जो अ मामला प्ता देते हैं कि क्या मामला है पुरा दरसल ना वालिक लड़की को बहला फुष्ला कर उसके साथ दुष्कन का door लंबे समय से फरार है आरोपी ने 김े बाद न बाल ना वालिक का अस्ली वीडियो बना लिया और पिरित परवार को बीडियो वारल करने की धमकी भी देता रहा तो इसके बाद पिडित परवार ने महुआ थाने में सिकायब दर्ज कराई थी आरोप है कि केस दर्ज होने के बाद भी आरोपी के परिवार वालों ने पिडित नवाली के परजनों को धमकी दी थी पुलिस अब आरोपी की तलास में अभियान चला रही है तो ह अब जो है पुलिस इस मामले में इस अनोखे अंदाज में उत्री है आरोपी की गिरबतारी के लिए अगर आपको इस ख़बार अच्छी लगे तेसे जरू लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर करना ना भूलें धन्यवाद